जैशिरादे मित्रो मैं हूँ आचारे सचिन शिरोमणी 29 सितंबर 2017 कैसा है आप लोगों के लिए जानी अपनी राशी अनुसार मित्रो मेश राशी के जितने लोग है वो सभी महिलाओं का सम्वान करें तो अरिद्धन की प्राप्ती होगी पीला रंचुब भागय का प्रतिशत 69 व्रशब राशी के बारे में बता दें सोच समझ कर ही आज यात्रा आपको करनी है एक छोटा सा कनेर का पुष्प लेना है मादुरुगा के जिरी चड़नों में अरपन करना है पीला रंचुब भागय का प्रतिशत 69 पितुन राशी उधार पैसा आज आपका वापिस मिलेगा सफलता भी मिलेगी गेरुवा रंच का साथ लीजिए भागय का प्रतिशत 55 करकराशी आज नया वाहन आप खरी सकते हैं पैसे की समस्य खत्म हो जाएगी लाल रंचुब रहेगा भागय का प्रतिशत रहेगा चोंसट सेंग राशी अपने पिता की हर बात माने उनके चरण स्पर्ष करें उनका कहना माने आपको मान सम्मान घर से जब आप बाहर निकलेंगे तो भरदूर मिलेगा लाल रंचुब रहेगा भागय का प्रतिशत रह मित्रो जो मकान का स्वपन था, अपने घर का, अपने फ्लैट का, अपने विला का, जो स्वपन था आपका, वो आज अवश्य पूरा होगा, हो सके तो हल्दी की एक माला लीजिएगा, ओम मंत्र का जाब करते हुए, केले के विरक्षिक में अरपन कर दीजिएगा, पीला रंग्षुप रहेगा, भाके का प्रतिशित रहेगा, 60, धन्र राशी, प्रॉपर्टि में लिवेश ना करें, तो बेतर रहेगा, दो केले किसी मंदिर में दान करी, गेरवा रंग्षुप, भाके का प्रतिशित मादर 50 यानि की 50-50, मकर राशी के बारे में बता दे, माफ कीजिए का धन आज किसी को उधार नहीं देना है वहन सुख्या आपको प्रापती होगी पीला रंग शुप रहेगा, भागे का प्रतिश्यत रहेगा 56 कुम्ब राशी की बारी आचुकी है मित्रो आज आपके मान सम्मान पर बाता सकती है अपनी वानी पर सयम अवश्या रखियेगा बिना सोचे समझे किसी से बात नहीं करनी है नारंगी रंग शुप रहेगा, भागे का प्रतिश्यत रहेगा मातर दुरेसन मित्रो आज मन में चंचलता बिलकुल ना आने दे दमपते जीवन में थोड़ा सकल है हो सकता गबराना नहीं है भगमान विश्णू की आराधना करनी है पीला रंग शुप भागे का प्रतिश्यत साथ ये था मेश से लिए के मिन राशी तक का राशी फल जानिये टिप ओफ तड़े यानि कि आज आज आपका क्या इसा खास आपको उपाय करना है कि आपका हर कारिया निर्मिक लूप से संपन्न हो मित्रो आज आज आपको ग्यारा लोंग लेनी है और सफेद चंदन लेना है सफेद चंदन में मातर पांसाद बूद गंगा जल की मिलाईएगा उन लोंग को अपनी तरजनी उंगली से आप रंग दीचिएगा रंगने के पस्चाथ ओम मंत्र का मातर 27 बार जाप करिएगा और इन लोंग को अपने मस्तक से सपर्ष करके भगमान शिव को अरपन कर दीचेगा करके देखी मित्रों आनंदित होंगे स्वास्ते की प्राप्ती होगी भगमान शिव की कृपा आप पर आपके परिवार पर आपके स्वास्ते पर अवश्य होगी करके देखी मित्रू आप हमसे संपर्क भी कर सकते हैं और हमारा जो नंबर है वो आपके समक्ष है आप उस पर कॉल भी कर सकते हैं हमसे डारेक बात भी कर सकते हैं जैसी रादे जैसीर किष्णा